लोक आस्था के महापर्व छठ पूजा की शुरुआत आज nahay khay के साथ शुरू हो रही है। चार दिनों तक चलने वाले इस महा अनुष्ठान के लिए पूरे देश भर में जो खास तौर पर उत्तर भारत के जो लोग हैं, बिहार उत्तर प्रदेश के जो लोग हैं, वो इस महापर्व में हिस्सा लेते हैं। छठव्रती आज से नेम धर्म का इस महापर्व की शुरुआत कर रही है। आपको बता दें कि सुबह से ही पटना के गंगा घाटों पर खास तौर पर विशेष व्यवस्था की गई है छठ व्रतियों के लिए। छठ करने वाले लोग और उनके परिवार के सभी लोग आज सुबह से ही पटना के घाटों पर पहुंचकर गंगा स्नान कर भगवान भास्कर की पहली आराधना कर गंगा जल लेकर घर के तरफ रुख कर रहे हैं। जगह जगह कद्दू भी बांटे जा रहे हैं और आज कद्दू भात के साथ महापर्व छठ पूजा की शुरुआत होगी। कहा जाता है कि भगवान भास्कर की सबसे बड़ी आराधना का यह वक्त छठी मैया के आराधना का वक्त है, जहां ना कोई पंडित होता है, ना कोई पुरोहित, ना कोई मंत्र, ना ही कोई वैदिक नियम कानून। बस मन में सच जो है छठी मैया के लिए एक निष्ठा होती है। और ग्रामीण इलाके में खास तौर पर जो महिलाएं छठव्रती होती हैं या जो पुरुष छठव्रती होते हैं, ये एक ऐसा त्यौहार है जिसे पुरुष और महिला सभी मिलकर करते हैं। पूरा परिवार इस पूजा में शामिल होता है। अपनों से अपनों को जोड़ने वाला इस महापर्व की तैयारी आज से शुरू हो गई है। nahay khay के साथ, नेम धर्म के साथ इस महापर्व की शुरुआत हो रही है। आपको बता दें कि 36 घंटे का जो महाअनुष्ठान होगा, निर्जला व्रत होगा, भगवान भास्कर और छठी मैया की आराधना में ये तमाम जो छठ व्रती होंगे, जिनकी एक झलक देश दुनिया में देखने के लिए लोग ललायित होते हैं। chhath ghat की महिमा और बिहार में छठ ही एक ऐसा पर्व है जिस पूजा त्योहार के लिए दुनिया में बसे बिहारी अपने घर को निकल पड़ते हैं। ट्रेनों में पांव रखने की जगह नहीं है। देश भर से आने वाली गाड़ियों में अगर आप हालात देखें तो सबसे ज्यादा बिहार आने वाले ट्रेनों का बुरा हाल है। सड़कों पर आज से शहर के अंदर या गांवों के अंदर सन्नाटा रहेगा, क्योंकि सभी छठव्रती अपने अपने घरों की तरफ रुख कर चुके हैं। आज बाजार में सीधे तौर पर छठ पूजा के अनुष्ठान में उपयोग में लाई जाने वाली पूजा की जो वस्तुएं हैं उसकी खरीदारी खूब होगी। आज कद्दू के साथ जो चना दाल है उसकी जो उसके साथ जो छठ व्रती हैं वो आज इस त्यौहार की शुरुआत करेंगे खाने के साथ, और वो जो प्रसाद होगा वो अपने परिवारजनों के साथ इष्ट मित्रों के बीच बांटा भी जाएगा। तो छठ पूजा को लेकर कहा जाता है कि भगवान भास्कर की आराधना की जाती है। दुनिया में एक यही पर्व है जहां उगते हुए सूरज के साथ डूबते हुए सूरज की भी पूजा हम करते हैं। भगवान सूर्य को नमस्कार करते हैं, पूजा करते हैं। और दुनिया में छठ ही एक ऐसा पर्व है जिसमें प्राकृत की पूजा होती है और प्राकृत के अनुष्ठान में तमाम छठव्रती कड़ा तप करते हैं, आधे कमर तक गंगा में डूबे रहते हैं और फिर भगवान भास्कर की आराधना, छठी मैया के गुणगान करते हैं, छठी मैया से प्रार्थना करते हैं कि वो उनका परिवार, उनके परिवार के साथ साथ देश और समाज के सभी लोग स्वस्थ, निरोग और तरक्की करें। इसी के साथ महापर्व छठ पूजा की शुरुआत हर जगह, हर गली, हर मोहल्ले भगवान भास्कर और छठी मैया के आराधना में जो लोकगीत है, जो पारंपरिक गीत है, वो बज रहे हैं और पारंपरिक गीतों के साथ पूरा जो वातावरण है वो छठी मैया की आराधना में लीन खुद को महसूस कर रहा है और पूरा देश आज छठी मैया की आराधना में, भगवान भास्कर की आराधना में, छठ पूजा की आराधना में आज से डूबने जा रहा है।
धीरे धीरे से, धीरे धीरे से मेरी जिंदगी में आना, धीरे धीरे से दिल को चुराना। नमस्कार, मैं अनुराधा पौडवाल 26 नवंबर को पैनोरमा स्टार सीजन 6 के कार्यक्रम में पूर्णिया बिहार आ रही हूँ। मुझे पनोरमा ग्रुप के निर्देशक संजीव मिश्रा जी ने बुलाया है, तो हम सब मिलते हैं पनोरमा ई होम्स में शाम सात बजे। नमस्कार।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है? मतलब ये घर कैसे चलेगा? हम करेंगे क्या? और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने business के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.